इधर PCC चीफ मुहन मरकाम ने भी सोनिया और राहुल गांधी को पत्र लिखकर नहरू गांधी परिवार पर आस्था जताई है। बंसल नियूज ने PCC चीफ मुहन मरकाम से खास बाचेत की। CWC के आज बड़ी एहम बैठक होने वाली है। उससे पहले तेईस नेताओं ने बड़े नेताओं ने खत लिखा है। फुल टाइम अध्यक्ष को लेकर जिसके बाद एक सियासत शुरू हो गई है। सियासत गर्मा गई है कि आखिरकार क्या ये जो खत है इसके माइने क्या है। अध्यक्ष मुहन मरकाम इस वक्त हमार साथ है जिनों हुने खुद सुनिया जी और राघुल गांधी को पत्र लिखा ये। ऐबने पत्र लिखा है किया ऊस पत्र में आपने लिखा है क्या बात कहिए तीस निताओं ने जो खत लिखा है उसके बाद मैं देश की सबसे पूरानी पार्टी कंग्रेस पार्टी 135 साल पुरानी का जो राश्टी अध्यक्ष जो गांधी परिवार से होना चाहिए हमने निविदन किया है आदानी सुनिया गांधी जीन 2004 से नित्रितु समाला 2004 के उनके नित्रितु में चुना लड़े थे और 10 साल UPA की सरकार केंद्रे में सरकार में रही है माननी राहूल गांधी जी ने राश्टी अध्यक्ष के तौर पर जो BJP के विजयरत को भी रोकने में सफल हुए है राजस्तान हो मद्यप्रदेश हो 36 गड़ में हो कांग्रेस की सरकार बनी है तो एक जूरता के साथ पूरे देश के कारेकरताओं की जो मंसा है गांधी परिव की तौर पर देखा जाए क्या उनकी मनशायक आप लोग कैसे देख रहे हैं नहीं देखिए हमारे जो नेताओं ने जो खत लिखा है उनका कहना था कि अभी हमारी राश्ट्री नेता राश्ट्री अध्यक्ष बनाने का समर्थन किया है तीस सिंग्देव ने राहूल गांध कर दो अबस्यक्षा है तीस सिंग्यक्त वर्मारी राश्ट्री ने परकांगी को अव्यक्त वरे जो खितल पर राश।